हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कोमा मेरा यह हार्दिक विश्वास है कि जो बड़े बड़े काम हमारे सामने हैं कोमा उन्हें करते समय आप भारत के इस प्राचीन तथा चिरनवीन संदेश को याद रखेंगे और छोटे उद्देश्यों की तुलना में राष्ट्र और मानवता के हित की ओर अधिक ध्यान देकर सहकारी प्रयास की भावना से कार्य करेंगे। स्टॉप। हमें भारत की एकता का कोमा अर्थात अपने भावी भाग्य निर्माण के लिए प्रयत्नशील स्वतंत्र लोगों की एकता का निर्माण करना है। स्टॉप। इसलिए हमें उन सब प्रवृत्तियों को कोमा जो इस एकता को क्षीण करती हैं तथा हम लोगों में एक दूसरे के बीच दीवारें कोमा सांप्रदायिक दीवारें कोमा प्रांतीयता की दीवारें और जात पात की दीवारें खड़ी करती हैं कोमा खत्म कर देना है। स्टॉप। अनेक राजनीतिक और आर्थिक विषयों पर मतभेद होगा और होना भी चाहिए कोमा किंतु यदि भारत और उसके लोगों का हित ही हमारा प्रधान उद्देश्य हो और हम इस बात को समझे कोमा जैसा कि हमें समझना ही चाहिए कोमा कि इस हित की प्राप्ति पारस्परिक सहयोग और लोकतंत्रात्मक रीतियों से ही की जा सकती है तो ये मतभेद हमारे सार्वजनिक जीवन को समृद्ध ही करेंगे। स्टॉप। मेरा आपसे निवेदन है कि आप इसी दृष्टिकोण से देश की समस्याओं को हल करें और संसार के अन्य देशों के साथ निर्भयतापूर्वक और मैत्रीपूर्ण ढंग से व्यवहार करें। स्टॉप। आज सारा संसार किसी आने वाली विपत्ति के भय से भयभीत है। स्टॉप। किसी व्यक्ति अथवा किसी राष्ट्र का उत्कर्ष भय से नहीं होता कोमा वह तो जैसा हमारे प्राचीन ग्रंथों में लिखा हुआ है कोमा केवल अभय से ही हो सकता है। पैरा। हमने संसार के सभी देशों के साथ बराबर मैत्री की नीति बरती है और यद्यपि कभी-कभी इसके बारे में भ्रांति हुई है तो भी इस नीति को दूसरे लोग अधिकाधिक समझने लग गए हैं और इसका परिणाम भी अच्छा हुआ है। स्टॉप। मुझे विश्वास है कि हम इस नीति का दृढ़ता से पालन करते रहेंगे और आज संसार के अधिकांश भागों में जो तनातनी है कॉमा इस प्रकार उसको कुछ कम करने का प्रयास करेंगे। स्टॉप। भारत सरकार दूसरे देशों के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहती क्योंकि हम अपने देश में दूसरों का हस्तक्षेप पसंद नहीं करते। स्टॉप। जहां कहीं संभव हुआ है कॉमा हमने सहयोग से ही काम लिया है और हम शांति स्थापना में सहायता देने के लिए सदा तत्पर हैं। स्टॉप। हम अपनी सहायता का भार किसी पर लादना नहीं चाहते किंतु हम इस बात को समझते हैं कि आज के संसार में कोई भी देश बिल्कुल अलग होकर नहीं रह सकता और यह अनिवार्य भी है कि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग बढ़ता रहे ताकि सुदूर भविष्य में मानव जाति की उन्नति के लिए संसार के सारे राष्ट्र महान सहकारी प्रयास में सम्मिलित हो जाएं। स्टॉप। प्राय एक वर्ष से कोरिया में विराम संधि स्थापित करने का प्रयत्न किया जा रहा है जिससे उन बहुतेरी समस्याओं को कॉमा जिन्होंने सुदूर पूर्व एशिया में उथल पुथल मचवा रखी है कॉमा शांतिमय ढंग से निपटाया जा सके। स्टॉप। मैंने कई बार यह आशा प्रकट की है कि ये प्रयत्न सफल होंगे। स्टॉप। पैरा। महोदय कॉमा आज जितनी तेजी के साथ लोगों के ख्यालों में तब्दीली हो रही है उससे इंसान यह महसूस करने लगा है कि वह जो चाहे कर सकता है और करा सकता है। स्टॉप। मगर वह करने और कराने की ताकत क्या है। स्टॉप। वह एक दिन के अंदर कोई एक शहर ही नहीं सैकड़ों इलाकों को बर्बाद कर सकता है। स्टॉप। अभी तक किसी आदमी के हाथ में बर्बाद करने की ताकत के अलावा पैदा करने की ताकत नहीं आई है। स्टॉप। हो सकता है कभी वह ताकत भी आ जाए। स्टॉप। पर आज बर्बाद करने की ताकत है कॉमा पैदा करने की ताकत नहीं। स्टॉप। गांधी जी जिस समाज का स्वप्न देखा करते थे वह एक ऐसा समाज था जिसमें सब लोग खुशहाल होंगे और किसी को किसी दूसरे को सताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इंसान कॉमा इंसान रहेगा। स्टॉप। वह न तो शैतान बनने की कोशिश करेगा और न खुदा बनने की। स्टॉप। वह चाहते थे कि मनुष्य के लिए चारों तरफ से जो हदें बांधी गई हैं कॉमा उन्हीं के अंदर रहकर जितनी हो सकती है वह अपनी उन्नति करें पर उन हदों के बाहर न जाएं स्टॉप। इसमें कोई संदेह नहीं कि आज साइंस की काफ़ी तरक्की हो गई है कॉमा पर किस ओर स्टॉप। आज रोगों की परीक्षा के तरीकों में बहुत कुछ तरक्की हो गई है और साथ ही साथ रोगों में भी तरक्की होती जा रही है स्टॉप। इस दौड़ का एक ही नतीजा हो सकता है कि हजारों की तादाद में रोगियों की संख्या बढ़ती जाए स्टॉप। जहां सिर्फ नाड़ी देखकर ही सब कुछ पहचाना जाता था कॉमा वहां आज कम से कम पाँच सात लेबोरेटरीज की ज़रूरत पड़ती है स्टॉप पैरा। इसी तरह से जहां घर में चरखा चलाकर हम अपना कपड़ा बना सकते थे जब वहां आज हमको रुई दुनिया के एक कोने से लानी पड़ती है स्टॉप। उसे लाने के लिए जहाज कॉमा रेल आदि हर तरह के वाहनों की ज़रूरत पड़ती है स्टॉप। इसके अलावा उसे एक कारखाने से दूसरे कॉमा दूसरे से तीसरे और तीसरे से चौथे में भेजना पड़ता है और उसके बाद एक दुकान से दूसरी कॉमा दूसरी से तीसरी और तीसरी से चौथी में स्टॉप। तब कहीं हमारे घर में कपड़ा आता है स्टॉप। जिसको हम पहले आसानी से घर पर तैयार कर लिया करते थे कॉमा उसमें अब कितनी देर होती है स्टॉप। मैं यह नहीं कहता कि जो कुछ हुआ है कॉमा सब गलत हुआ है क्योंकि ऐसा कहने से लोग समझते हैं कि यह पिछड़ा आदमी है स्टॉप। हम तो यह चाहते हैं कि साइंस के द्वारा आज हमें जितनी अच्छी चीज़ें मिलनी है उनमें से हम एक को भी न छोड़ें और उनसे जो लाभ उठा सकते हैं ज़रूर लाभ उठाएं स्टॉप। मगर इसके पहले हम यह सोच समझ ले कि किसी चीज़ की कीमत क्या है और यह हमें कहाँ तक ले जाएगी और किस ओर स्टॉप। यदि हम इतना समझ बूझ कर करेंगे तो इंसान कॉमा इंसान रह सकता है स्टॉप। मैं यही चाहता हूँ कि जो रचनात्मक कार्यक्रम गांधी जी ने बताया वह बहुत अनुभव के बाद इन सब चीज़ों को परख करके ही उन्होंने निकाला था स्टॉप। Thanks.